अब एक्स्प्लोरेशन जैसे अनन्थ है मैं कहता हूँ और आप आएंगे तो इस प्लेस का नाम भी अनन्थ हो गया अनन्थ के नाम चानन दा इटर्नल बुद्धा इस्पेस तो किसी को यह लगेगा कि बड़ा ही टेक्निकली नाम रखा गया है जब भी रखा गया होगा बहुत थौटफुली सोंस समझ के तो कि ऐसा बिलकुल भी नहीं आज मैं जो भी बात कह रहा हूँ वो इटर्निटी की फिलोसिफी में ही पढ़ती है उसी काटिगरी में पढ़ती है यानि कि जीवन अनन्थ है ग्यान अनन्थ है सम्हावनाई तो उससे तो बिलकुल मैच करता है ये मामला कि अनन्थ में आप रहेकर ये सारा काम करें बिलकुल फिट बैठता है लेकिन ये नाम बिलकुल सहीं योग से आया है बिलकुल रैंडमली जिस दिन इस घर का नाम रखने की कोई बात उठी तो मैंने दो-तीन नाम सज्जेट कि कि ये भी कि और नाम थोड़ा चोटा ऐसे तीं-चार अच्छर का लेटर का ही रखना था तो मैंने दो तीन नाम से जल्येस्ट किये थे जिसमेंसी अनन्द चुन लिया गया और अनन्द का नाम बन गया नाम बन गया नाम चल निकला आज पूरे लखनोव में या कहीं सभी लोग अनन्त के नाम से बिलकुल जानते हैं आप आटो वाले से पूछेंगा अनन्त ले चलो तो वो ले आएगा अनन्त स्री जो आया ये भी सहियोग से आ गया पहले जिस नाम से जाना जाता था वो पीछे बुक्स पड़ी होंगी अभी उसमें वो पृंट है यानि कि नए नाम से ज़्यादा पृंट नहीं हुई किताबें दो-तीन पृंट हैं तो पहले उसी नाम से पृंट होती थी तो 2012 का नए साल का पहला दिन था तो कृष्णा जी के हस्पेंड ने मुझे न्यू यर विश्क करने के लिए फोन किया सत्यभारती जी ने उने का अनन्स्री को नए वर्ष की सुबकाम ना है तो मैंने पूछा अनन्स्री कौन है तो ने का आप ही को कह रहे है मैंने का अच्छा तो नाम ठीक लगा मुझे मुझे लगा ठीक है यह तो सारे जंजट से मुक्त कर सकता है नाम केवल इसी नाम से सारी चीज़ें चल सकती है तो वो नाम एक्सेप्टेड हो गया वो चल गया वो चल ला है यह मोटी मोटी दो बातें बांकि तो happening ही हो रही होती है life में अगर आप गौर करेंगे तो ये जीवन एक ऐसी happening की तरह है जिसको आप जब देख लेते हैं तो बहुत relax हो जाते हैं बहुत सान्त हो जाते हैं लेकिन इसमें point क्या है जिसको मैं बार-बार समझाने की कोशिस करता हूँ ये ऐसा नहीं कि जब आप happening की तरह देखते हैं तो आपके करने के लिए कुछ space नहीं बचता आपके करने के लिए पूरा space है वो existence ने आपको दिया हुआ है इस daily living को बहुत ही सुचारू ढंक से चलाये रखने के लिए अगर वो नहीं मिलेगा तो वो daily living भी वैसे नहीं चलेग अब ही देखे क्या है जो आजकल AI पे जादा काम हो रहा है software में जो तक काम कर रहे हैं बहुत साय लोग artificial intelligence पे काम कर रहे हैं जो लोग उसको technically समझते हैं उसको human brain के धंक से ही उसको design करने की कोशिच चल लही है और AI में भी हम अब ऐसा काम कर रहे हैं कि जो learn करता है यानि कि एक programming तो हमने उसमें कर दी है पूरी की पूरी लेकिन learn करने की programming भी उसमें already है यानि कि वो interaction से अपने काम से और कुछ कुछ जो आप से बात होगी interact होगा उसके थूप वो artificial intelligence भी learn करेगी और improve करेगी ऐसा है कि ने तो उस improve करने से क्या होगा उसका एक नया personality पैदा हो लेकिन वो भी आल्रेडी है programming जो पैदा होगी वो भी उसकी programming का ही हिस्ता है लेकिन उसमें यह possibility भी है कि improve भी किया जा सकता है उस चीज को अभी यह मैं समझता हूं initial stage में है जब ज्यादा काम होगा तो बिल्कुल human brain की तरह से चीज़ें आ जाएंगी और तभाली उट की movies ज जाए कि आपको मुश्किल आने लगे तो human life में भी यूं तो एक programming है बहुत deep programming है बहुत cosmic programming है और उस cosmic programming में हमारे सीखने के लिए function करने के लिए सारी freedom है free will है हम कर सकते हैं लेकिन वो चलती तो उसी programming के बीच में ही है उससे आगे जाने की उससे बाहर जाने की कोई possibility नहीं है यह चीज है तो उस sense में सब कुछ happening की तरह ही है और जिसको जैसा सरीर मन का धाचा मिल गया है वो उस तरह से उसको design करके और उस तरह से आगे ले जाएगा यह जान लेने के बाद आप बहुत सांथ हो जाते हैं कोई अचटर नहीं रह जाती है कोई comparison नहीं रह जाती है अब animal world में या वहाँ पर कोई टक्राव नहीं है वो unconscious plane पर है कितना भी अलग-अलग हो कोई व्यक्ति उनमें कोई टक्राव नहीं है वो unconscious plane पर है क्योंकि वो analyze अभी नहीं कर पा रहे हैं लेकिन analyze ना करते हो भी stage वही है अब जंगल में share भी अगर जा रहा है और कोई खर्गोष भी जा रहा है तो खर्गोष demoralized नहीं है ना share बहुत pride में है कि मैं कोछ बहुत बड़ी चीज हूँ या बहुत काबिल चीज हूँ ना कोई चुहा खर्गोष छोटे से छोटा जिसको share के मुकाबलया बहुत ही तुच्छ समझेंगे वो भी उतनी ही sound में है उतनी ही अपनी dignity में है कोई कमी नहीं क्योंकि अभी उनके पास comparison का mode नहीं है unconscious है लेकिन अपनी अपनी programming में जी रहे है तो human life चोकि सबसे evolved है यहाँ पर उसी wisdom को अगर हम consciously डालें उसी wisdom को तो बहुत सारी problem solve हो जाती है कि अलग-अलग किसम के लोग है अलग-अलग किसम के इसलिए है क्योंकि उनकी अलग-अलग programming है अलग-अलग उनका database है उनका functioning का system अलग-अलग है तो एक जैसे तो वो हो नहीं सकते हैं एक जैसे वो appear होंगे animals में तो सब अलग-अलग दिख रहे हैं humans में तो एक जैसे दिखते हैं लेकिन दिखना भी एक deception है machine के अंदर जो है वो chip सब अलग-अलग लगी हुई है genetic structure सबका एक खास ढंग पे आही गया है surrounding की conditioning सबकी खास तरह की आही गई है और उसके अलावा सब अपने अपनी तरह का input लगातार अपने अंदर डालने यानि कि up-to-date conditioning को लगातार लोग अपने अपने ढंक से बढ़ा या घटा रहे हैं जैसे भी तो वो सब उनको तुरंट shape करता चला जा रहा है दो लोग कभी एक जैसे नहीं होंगे ये जानने के बाद सारी जो comparison के चीज है वो गिर जाती है फिर कोई मुश्किल नहीं रह जाती और वो सबसे गहरी सानती है उसके बाद ही जो घट्रा घट्ती है अंदर वो साक्षी की है साक्षी अपने अंदर तूटा हुआ कोई हिस्सा नहीं है साक्षी ऐसी समझ है कि जीवन में हमारे अंदर कोई ऐसा plane है जो सब कुछ को कहीं दूर से या कहीं गहराई से ये वो थोड़ा पोटिक है ये बातें पोटिक ही होती है दूर और गहराई ऐसी कहीं नहीं होती लेकिन फील ऐसा ही होता है आप सब बस महसूस करते है यानि उसका हिस्सा नहीं है आप उसका हिस्सा नहीं है बस इतनी सी बात है और इसको मैंने बहुत बार बहुत simplified term में कहा जब जैसे आदि संकर ने अपनी बात रखे कि ये संसार जो है सपने जैसा है तो लोगों को लगता है सपने जैसे का मतलब ये आयाथार्थ है इल्यूजन है ऐसा उन्होंने नहीं कहा आयाथार्थ है सपने को भी अगर आप अपने समझे अनलाइज करें तो सपने में भी कई बड़े क्लूज हैं बड़े मेडिटेटिव क्लूज हैं और ज्यादा तर मेडिटेटर सपने को बहुत निंदित करने में लग जाते हैं उसको कंडेम करने में लग जाते हैं जो लोग भी थोड़ा ठीक से सपना विविडली देखने में सक्षम हैं यूं तो सभी को आते हैं लेकिन अगर आप vivid कोई सपना देखते हैं, सपस्ट रूप से, तो आप देखें कि सपने में कई चीज़ें होती हैं, कई तल होती हैं, एक तो आप अपने कोई करेक्टर के रूप में देखते हैं, कि आप जा रहे हैं, कर रहे हैं, कुछ भी आप हो, यानि आप एक करेक्टर ह केबल किरदार के अलावा सपने में कोई एक ऐसा फिनोमिना है कोई ऐसा एलेमेंट है जो उस सब को भी देख रहा है तभी तो आप रिपोर्ट कर पाते हैं सुवए उठने के बाद कि मैंने देखा कि मैं जा रहा था और मैं वहां ये कर रहा था मेरे साथ ये हुआ मुझको औ और जो वो देखने वाले फिनोमिना था सपने में भी कभी ये क्वेश्चन नहीं होता कि ये अगर मैं ही करेक्टर हूँ इसमें और मैं ही देख रहा हूँ तो देखने वाला कहां पर है मतलब who is seeing ये सपने में क्वेश्चन कभी भी नहीं उठता लेकिन सपने में कोई कर देख रहा है कि तभी रिपोर्टिंग में आप एक थर्ड पर्सन की तरह रिपोर्ट कर पाते हैं कि मैंने अपने को वहां देखा मैंने अपने को यह करते हुए देखा वह जो एलिमेंट है वही साक्षी है जो सभी के अंदर हमेशा एवेलेबल हैं और उसको अगर हम करें तो हम इस सारे जीवन में सब कुछ होते हुए भी देखेंगे और अपने को एक करेक्टर की तरह भी देखेंगे यानि कि जो वो देखने वाला है सपने में अगर करेक्टर से बिलकुल मर्ज हो जाए तो जो प्रॉब्लम होगी यानि कि सपना फिर थोड़ा अर्चन में पड़ जाएगा वही प्रॉब्लम हमारी नार्मल लाइफ में होती है बस इतना छोटा सा डेटेच्मेंट अगर वो कर ले तो जीवन सपने जैसा ही हो गया यानि कि सब सपने जैसा ही हो गया काम सब पूरे हो रहे हैं सपने में भी अगर हम भूखे प्यासे होते हैं तो उस इस लाइफ में डेटेच्मेंट के प्लेन पे अगर वो जो अबजरवर है वो आ जाए जो डेटेच्ड अबजरवर है जो सब किरदारों को करेक्टर्स को देखता है और अपने को अपने को और जब वो आएगा तो उसके बाद धीरे धीरे ये भी पता चल जाएगा कि जो ये दूर से देखने वाला है जो दूर हटके देखने वाला है वही सोर्स है वही स्रोथ है वो सब जगे फैला हुआ है उसमें और किसी में कोई डिफ्रेंस नहीं है तब फिर एक अंतिम समझ आती है ultimate understanding जिसको जे कृष्ण मूर्ते भी बार बार रेपीट करते थे observer is the observed द्रश्टा ही द्रश्य है यानि कि जो द्रश्य है वो अलग नहीं है देखने वाले से एक है अगर द्रश्य अलग नहीं है देखने वाले से वो एक ही है तो इसमें फिर अद्वैत का वही भावा आ जाता है कि जो कुछ है एक ही चेतना है all there is one consciousness वही हर तरफ से घट रही है तो सपने की स्थिती से इस स्थिती तक जाना यह enlightenment है यह अंतिम बोध है सुरुवात लेकिन वहां से अगर करी जाएगी तो हम यह कहेंगे कि यह अंतर यात्रा या साधना वो शुरू हो गए किसी और गिमिक या किसी और सरकस या किसी और फैंटेसी से वो नहीं शुरू होती अपने जीवन में उस detached observer को लाने से और वो dream like state है बहुत soothing है तो meditation में जो मेरा suggestion है जैसे कल एक हमने aliveness का simplest meditation मैंने कहा कि उसको आप try करें इसी तरह से ये एक दूसरा simplest meditation है कि जब अपनी dream की situation को आप अपनी actual life में ले आते हैं और बस महसूस करते हैं कि कहां से कैसे नहीं पता बस ये है और वो उससे अलग है आप यहां बैठे हैं तो आप अपने को watch कर रहे हैं सब को watch कर रहे हैं अब्जर्ब करें कि बैठे हैं ये situation है actual में क्योंकि कभी आप इसको भी report करेंगे तो आप ऐसे ही उसको report कर पाएंगे लेकिन हम लोग अभी क्या है कि उसको बहुत identify कर लेते हैं कि मैं वहाँ गया था, मैं वहाँ गई थी, मैं बैठी थी, फिर ऐसा हुआ, फिर ऐसा हुआ और वो जो observer था, यानि कि जो द्रस्टा था, वो इतना ज़्यादा हमारे इस manifestation से मिल गया, इस रूप से कि अंतर्क हो गया और फिर वो परिशानी में बदल गया, तकलीप में बदल गया तक्नीकी रूप से क्या है, तक्नीकी रूप से अगर आप देखें कि ये जो body, mind और ये जो frame था इस समय जब आप इसको आज से हपते बर बाद रिपोर्ट करेंगे तो ये होगा ही नहीं, यानि कि जो यहां बैठा था और हपते बर बाद जो इसको रिपोर्ट करेगा, वो होगा ही नहीं तो dream ही तो हुआ ये, बैग्यानिक रूप से भी देखें हमारी इसकिन जो है इसकी cells 24 hour में बंती बिगड़ती रहती हैं, कहते हैं कि इस्टमाक या ये सब जो है वो पूरा उसका विज्ञान है वो टेक्निकली मुझे कि उसका टाइम डूरेशन नहीं याद है लेकिन हां ये मोटा मोटा मुझे अभी याद आ रहा है उसको आप सर्च करके पढ़ सकते हैं हर आरगन अपने को बहुत जल्दी जल्दी वो रिवाइब करता है तीन हपते से चार हपते में आपके बॉड़ी के तमाम आरगन की टोटल की टोटल सेल्स रिन्यू हो चुकी होती है पूरी की पूरी सेल्स रिन्यू हो चुकी होती है अब ये हैरान करने वाली बात है और इस पर भी अभी काम चल ला है साइंस में बिज्ञान में इस पर भी रिसर्च है चल लहीं कि जब हमारी टोटल की टोटल सेल्स रिन्यू हो गई यानि कि पुरानी सेल्स मरी हगतं हुए और नई सेल्स आ गई तो जो पुरानी बीमारियां थे वो गई क्यों नहीं नमीर naw नहीं जब आएं तो उन्होंने पुरानी चीज को कैसे करें किया ये समय का research का बहुत बड़ा मुद्धा है हमको तो देखता है कि बिमारी है बिमारी चली जा रही यानि कि लीवर की सेल्स अगर तीन हपते में रेन्यू हो जाती ही चार हपते में ऐसा ही कुछ है जान तो को ऑसा है ल्वी केंच सर्च अबाउट इट कितने कितने में चलो तीन महीने मान लेज़े बिल्कुल हम डॉक्तर तो है कि यह साइंटिस्ट की पूरा मेडीकल होक लेके गिंती बताएं मोटा-मोटा तीन महीने माले तीन महीने में पूरा गर बौड़ीज हो जाती है तो क्यूं पुरानी चीज बनी रहती है बची रहती है ये इस समय का रिसर्च का आभी में कई बुक्स पढ़ रहा था उसमें बहुत बड़ा पॉइंट है तो उसमें वो ये चीज देख रहे हैं कि कोई ऐसी शेलूलर इंटेलिजेंस या बैवस्ता है मेमरी की जो मेमरी को ट्रांसफर कर देती है यानि कि जो सेल नई आ रही है और पुरानी सेल उसको मेमरी ट्रांसफर कर देती है यानि कि वो उसी memory को लेकर फिर से बैठ जाती है तो चीज continue रहती है अब इसमें क्या है कि अगर उस memory के transfer को break किया जा सके रोका जा सके अब ये तो hypothesis है scientific successful होगी की नहीं होगी मैं नहीं जानता लेकर सुनने में interesting लगती है और possibility हो भी सकती है द्यान साधना से संभव हो ऐसे चीजएं हो जाती रही हो या तमाम तरह के जो पहले के योगी और रहस्च में साधक हुए हैं जिनके बारे में ऐसा नहीं कर सकते की नहीं होए हैं हो सकता है ये किसी जाने या अ़्जाने ढंक से वो इस चीज को कर लेते रहे हूं तो वो जो हाइपोथिसिस है इस समय वो कहते हैं कि अगर वो जो मेमोरी का ट्रांसफर होना है कोशिका लेवर पे उसको ब्लॉक किया जा सके तो तीन महिने बाद तो आप बिल्कुल नए पैकेज में हैं सारी चीज खतम हैं आपके पुरानी कोई बीमारी परिशानी उसमें कह प्रतम होने से पहले अपनी मेमोरी ट्रांसफर कर देती है नई पैदा हुई सेल को बड़ा टेकनिकल मता है लेकिन इंट्रेस्टिंग है यह चीज तो हम लोगों को इन सब चीजों पर बहुत आवेर होके देखना पड़ेगा चीजों पर कि जब इतना नए होने का मसला है तो हटे बार तीन महीने बाद जो गटना गटी थी वो तो ड्रीम लाई की हुई सपने जैसी हुई हम उसको मेमोरी में ही कैरी करते है हम उसको memory में carry करते हैं तो ज़्यादा तर हमारी परिशानिया इसमज़तिके तल पर ही है किसी ने हमारा अपमान किया था किसी ने हमको परिशान किया था किसी ने हमको कुछ भी किया था और हम उसको carry कर रहे हैं बातें खतम हो गई है तो अगर हम उसको ही अभी सीज कर सकें या खतम कर सकें तो हो सकता है साइकिक प्लेन पर या वैसे तल पर वो चीजें भी डिस्कनेक्ट हो जाएं इसको रिकॉल करना ऐसे अगर हम सीख ले तो बहुत बहतर होगा, दूसरों से बात करते समय तो यह इंप्रैक्टिकल होगा कि आप ऐसे बात करें कि मैंने अपने को देखा तक गया था लेकिन अपने को तो वैसे रिकॉल कर सकते हम जैसे ड्रीम में रिकॉल करते है बहुत बड़ी फ्रीडम आपको नजर आएगी और वो एक अलग किसम का आपजर्वर और अलग किसम का विटनेस है समझ रहे हैं जाओ किसम का विडास्टा किस con विड़र्वर्पल चीचल किसम का विड़्य का